Hello guys, welcome back to another video, जहां आज मैं बात करने वाला हूं splendor xtec के फाइनेंस प्राइस के बाद। अब फाइनेंस में आपको ये गाड़ी कितने रुपए की पड़ेगी, कलर ऑप्शन आपको क्या मिलते हैं, कितने वेरिएंट में ऑफर किया जाता है, तो आज सारी चीज़ों की बात इस वीडियो में करने वाले हैं। सबसे पहले बता दें आपको कि अभी जो इसका करंट में On Road प्राइस क्या है। तो अगर इसके On Road प्राइस की बात करें तो ये आपको दिल्ली एनसीआर में नवासी हज़ार सात सौ रुपये On Road प्राइस में ऑफर कर दी जाती है। और अगर इस प्राइस में बात करें कि आपको क्या-क्या चीज़ ऑफर किया जाता है, तो उसमें आपको जो है फाइव ईयर इंजन की वारंटी ऑफर की जाती है, फाइव सर्विस आपको फ्री मिलती है, साथ में आपको फाइव ईयर का इंश्योरेंस ऑफर किया जाता है, एक साल का जीरो डे फर्स्ट पार्टी और चार साल का आपको थर्ड पार्टी इंश्योरेंस ऑफर किया जाता है। साथ में यहाँ पे आपको जो है मिरर लगे होते हैं और साइलेंसर पे साइलेंसर कवर लगा होता है। जो मैंने प्राइस आपको बताया है उसमें जो है आपको हेलमेट और एक्सेसरीज नहीं मिलेगी, क्योंकि जो मैंने On Road प्राइस बताया है उसमें ये मैंने इंक्लूड ही नहीं किया है, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी है कि आप अपने हिसाब से लगवाते हैं। और अगर एक्सेसरीज की बात कर ही रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि splendor लेने पे आपको कौन-कौन से एक्सेसरीज मिलते हैं और कितने रुपए का एक्सेसरीज आपको मिलता है। तो उसके लिए मैंने एक अलग से सेपरेट सा वीडियो बना रखा है, ऊपर आपको आई बटन भी मिल जाएगा, साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में आपको मिल जाएगा, जिससे आप उसे प्ले करके देख सकते हैं और आप ये जान सकते हैं कि splendor में कितने आइटम एक्सेसरीज के होते हैं और प्राइस क्या होता है। अब बात करेंगे दोस्तों इसके कलर ऑप्शन की, तो ये आपको टोटली जो है थ्री कलर ऑप्शन में अवेलेबल मिल जाते हैं, जिसमें आप जो एक देख ही रहे हैं black with grey, black with blue और उसके बाद में व्हाइट कलर आपको देखने को मिलता है। जब ये गाड़ी लॉन्च हुई थी तो उसमें जो है तीनों कलर आए थे, साथ में आपको मतलब फुली ब्लैक कलर भी आया था, लेकिन जो ज़्यादातर कस्टमर ने लोगों को पसंद किया वो ब्लैक ग्रे और ब्लैक ब्लू पे गए। और अभी जो है कहीं भी चले जाओ ना तो आपको व्हाइट और ब्लैक कलर तो बिल्कुल गायब सा ही लगता है, क्योंकि कस्टमर ने उस कलर को ज़्यादा पसंद नहीं किया और जो सबसे ज़्यादा पसंद करने वाला कलर है वो ब्लैक विद ब्लू और ब्लैक विद ग्रे। अब बात करें दोस्तों कि इसके साथ में आपको मैंने बता दिया कि अगर आपके पास जेब में बीस हज़ार रुपये हैं तो आपको जो है ईएमआई कितनी देनी पड़ेगी, और जो मैं फाइनेंस की स्कीम आपको बताने वाला हूँ आईसीआई बैंक लिमिटेड की स्कीम है। और उसके साथ मैं आपको बता दूं डॉक्यूमेंट आपका क्या-क्या लगेगा, तो आपका Aadhaar card, PAN card, bank account, उसके साथ आप एटीएम होना चाहिए बैंक का, और आपके पास पासबुक होनी चाहिए, चेकबुक होना चाहिए और फोटो होनी चाहिए और स्टेटमेंट बैंक की होनी चाहिए। लेकिन अगर आपके पास ये सारी चीज़ें हैं तो बड़ी इजी तरीके से फाइनेंस कर दी जाती है। लेकिन अगर आपके पास ये सारी चीज़ अवेलेबल नहीं है, आपके पास सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड और अकाउंट का एटीएम है, फिर भी ये गाड़ी आपको फाइनेंस कर दी जाती है, क्योंकि अकाउंट का एटीएम बहुत ही बेहतरीन काम करता है ईएमआई को डिजिटल करने के लिए, यानी आपके बैंक से ऑटोमेटिक जो ईएमआई डेबिट होती है वो काम एटीएम से होता है। तो आपके पास अगर तीन डॉक्यूमेंट में भी है, यानी आपके पास तीन डॉक्यूमेंट भी हैं, तो बड़े आराम से आप इस गाड़ी को परचेज कर पाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों ईएमआई की, कि अगर आप ये गाड़ी परचेज करते हैं तो ईएमआई आपकी कितनी लगने वाली है। अगर आप एक साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो उनहत्तर सौ इक्कीस रुपये की आपको बारह किस्तें पेड करनी पड़ेगी। और वहीं अगर आप अट्ठारह महीने के लिए ईएमआई बनवाना चाहते हैं तो अड़तालीस सौ उनतालीस रुपये की अट्ठारह महीने की किस्तें आपको जो है पेड करनी पड़ेगी। और वहीं अगर आप दो साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो अड़तीस सौ तीन रुपये की आपको जो है चौबीस किस्तें भरनी पड़ेगी। यानी बड़े ही अफोर्डेबल ईएमआई पे ये गाड़ी आपको फाइनेंस कर दी जाती है। तो अगर आप इस गाड़ी को परचेज करने का मन बनाते हैं तो अगर आपके पास जो है बीस हज़ार रुपये Down Payment है तो बड़े आराम से ये गाड़ी आप ले सकते हैं। ये गाड़ी बहुत ही कम Down Payment पे भी आपको अवेलेबल मिल जाती है। अगर आपके पास आठ हज़ार से दस हज़ार रुपये भी हैं तो आप ये गाड़ी परचेज कर सकते हैं, लेकिन जो आरओआई होता है, जो ईएमआई होती है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन बीस हज़ार रुपये मैंने इसलिए बताया क्योंकि काफ़ी ज़्यादातर लोग इसे अफोर्ड कर सकते हैं और मैं उन्हीं बैंक की स्कीम आपको देता हूं जो गाड़ी के हिसाब से लोगों पे अच्छी तरीके से सूट हो जाए। आप जितनी भी वीडियो देखेंगे आपको अलग-अलग चीज़ें बताई जाती है, अलग-अलग स्कीम बताई जाती है, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल करते हैं, शोरूम पे जाते हैं, तो वीडियो जो आप देखते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। लेकिन जो मैंने आपको बताया है, अगर आप किसी भी शोरूम पे यानी हीरो शोरूम पे विजिट करते हैं, आईसीआई बैंक फाइनेंस की स्कीम लेते हैं, तो यही सेम ईएमआई के आसपास और सेम Down Payment पे आपको ये गाड़ी ऑफर कर दी जाती है। अगर आप फाइनेंस कराने की सोच ही रहे हैं तो मैंने फाइनेंस के ऊपर एक अलग सा वीडियो बना के रखा हुआ है, आप उस वीडियो को भी प्ले करके देख सकते हैं। वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी आपकी जानकारी के लिए, यानी आपके नॉलेज को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देगी, तो उससे आप बहुत सारी चीज़ों से बच सकते हैं। तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन मिल जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो यार, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जिससे मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लेके आता रहूँ। Thanks for watching this video. और एक चीज़ और, आप कौन सी गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं, फाइनेंस के बारे में जानना चाहते हैं, On Road प्राइस के बारे में जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ यार मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर वीडियो आपको लाके जरूर दूंगा। तो thanks for watching this video, thank.